नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। ये जो वीडियो आप लोगों के लिए मैंने बनाई है, ये जो है हाल ही में, हाल ही में क्या अभी एक दो घंटे पहले ही ये जो एनसीवीटी की साइट है इस पर एक नोटिफिकेशन अपडेट हुआ है। मैं पहले ही बता दूं, ये जो नोटिफिकेशन है ये इम्पोर्टेंस रखता है उनके लिए जिनके आईटीआईज हैं, मतलब कि उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता जो आईटीआई कर रहे हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंस रखता है जो आईटीआई चलाते हैं। क्योंकि यार देखो, मैं तो यही बोलूँगा, अगर आप आईटीआई कर रहे हैं ना और अभी आईटीआई में आप हैं तो प्लीज़ कैसे ना कैसे अपने विभाग को ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा देना, अपने इंस्टीट्यूट को ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा देना कि ऐसा ऐसा हो रहा है, आप कर लो। क्योंकि हो सकता है कि जो प्राइवेट आईटीआईज़ है ना, थोड़ा सा ध्यान उनका इस चीज़ पे कम होता है। गवर्नमेंट तो कैसे ना कैसे अपना काम करवा लेते हैं, प्राइवेट आईटीआई वालों को ये कदम उठाना पड़ेगा अगर उनसे ये गलती हुई है तो। तो वो मैं आपको समझा दूंगा। दूसरा एक मुझे अपडेट आप लोगों को पहले देनी है कि जो आप लोगों के आईटीआई के एग्ज़ाम है ना, तेईस तारीख से हंड्रेड परसेंट होने वाले हैं। आपको पता है ईडी का एग्ज़ाम होने की पूरी पॉसिबिलिटी है। पहले पूरी पॉसिबिलिटी क्या, नोटिफिकेशन एंड एवरीथिंग सब कुछ आज की मीटिंग में सब कुछ जो है इन्होंने बता दिया था। तो मीटिंग के लिए आप लोग जो है ये एमओएम देख सकते हैं। एमओएम मतलब जो आप लोगों के मिनट्स ऑफ मीटिंग होते हैं वो, तो ये वाली मीटिंग है। इसके बाद आप लोगों का जो नोटिफिकेशन अपडेट हुआ है वो हुआ है ये वाला, ये देख रहे हैं आप, reactivation of IDs. मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ इसमें क्या दे रखा है। जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ तो मेरे सामने जो है इस तरीके का एक नोटिस आता है। तो ये नोटिस मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, उनके लिए इंपॉर्टेंस रखता है जिनके आईटीआईज हैं, जो आईटीआई चला रहे हैं। लेकिन यार इंपॉर्टेंस तो रखता है क्योंकि इसमें बच्चों का जो है भला भी जो है होना है। अगर किसी आईटीआई पे किसी भी तरीके का बुरा प्रभाव पड़ता है तो ऑब्वियस सी बात है कि उसका जो है आईटीआई के बच्चों पर भी पड़ेगा। अगर रीएक्टिवेशन नहीं हो पाता तो आप लोगों का जो विभाग है, आप लोगों का जो इंस्टीट्यूट है, वो आप लोगों के एडमिट कार्ड और आईडी जो है उसे जनरेट करने में आनाकानी करेगा और आप लोगों से एक्स्ट्रा पैसे मांगेगा। इसी वजह से मैं जो है पहले ही आप लोगों को ये इन्फॉर्म करके चल रहा हूँ ताकि आईटीआई वाले भी अवेयर हो जाएँ और जो आईटीआई कर रहे हैं वो भी जो है अवेयर हो जाएँ। बस आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन सही लगे वीडियो को लाइक कर देना, ना लगे तो वीडियो को जो है डिसलाइक कर देना, आप लोगों की मर्जी है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये इन्फॉर्मेशन पहुंचना आप लोगों तक और आपके इंस्टीट्यूट तक ज़रूरी है। तो मैं बता देता हूँ इसमें क्या दे रखा है। तो ये जो है अभी हाल ही में जनरेट हुआ है, अभी दो थोड़े ही समय पहले जनरेट हुआ है। तो यहाँ पर जो है ये to all the state director को लिखा गया है। उसके बाद सब्जेक्ट में मिनट ऑफ मीटिंग है थर्टीन जो आप लोगों का, ये मैं मिनट ऑफ मीटिंग वाला दिखा रहा हूँ, मेरे को जो नोटिस दिखाना है वो ये वाला दिखाना है, ये वाला, सॉरी मैंने आप लोगों को डिफरेंट दिखा दिया। तो यहाँ पर जो है ये भी आप लोगों का जितने भी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उनको लिखा गया, गवर्नमेंट और प्राइवेट। तो reactivation of created and approved IDs.
Sir madam many I T I IDs created and approver are inactivated, ठीक है, ड्यू टू नॉन लॉगिन। उन्होंने लास्ट छः महीने में जो है लॉगिन नहीं किया, जिसकी वजह से उनकी आईडीज़ को जो है यहाँ पर इन्होंने इनएक्टिवेट कर दिया गया है, इनएक्टिवेट कर दिया गया है। तो link was enabled from thirtieth October second November to second November in spite of few IDs could not pay the reactivation fee. तो ये तो डेट इन्होंने दे रखी थी, लेकिन इन्होंने क्या किया है, keeping in view of difficulties faced by the ITIs who could not pay reactivation fee, it has been decided by the competent authority जो डीजीटी है, reactivation link will be enabled from thirtieth जो आप लोगों का नवंबर है two thousand twenty two seventieth November. आप लोग को चार से पाँच दिन और दिए दे दिए गए हैं, जिससे कि बच्चों को किसी भी तरीके की असुविधा ना हो। आप लोग जो है रिएक्टिवेशन फ़ी पे करके हज़ार रुपये की और जो भी ढाई हज़ार रुपये फ़ी इन्होंने बाद में रखी है, उससे जो है आप लोगों को मतलब किसी भी तरीके का सामना ना करना पड़े दिक्कत का। और यहाँ पर ये साइट है, ये लिंक दे रखा है, इस पर जाके पे करनी है। एंड नो फर्दर एक्सटेंशन, किसी भी तरीके का फर्दर एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा और उनके आईटीआई इस पर बड़ा प्रभाव पड़ेगा, जिससे कि बच्चों को भी बियर करना पड़ेगा। और मैं नहीं चाहता कि किसी आईटीआई पर प्रभाव पड़े और उस आईटीआई पर प्रभाव पड़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है आईटीआई वाले बच्चों पर पड़ेगा, ये मैं कतई नहीं चाहता। और इसे जो है जल्दी से जल्दी जो भी आपके आईडीज़ हैं अगर आपने नहीं करवाई इसे आप करा करवाएं। बस भाई मैं तो यही बोलूँगा। बाकी मैंने बताई दिया एग्ज़ाम आपके हंड्रेड परसेंट पूरी पॉसिबिलिटी है। आपको पता है आई टी आई खुल भी गए हैं, बस जो हिमाचल प्रदेश का है हिमाचल प्रदेश का गड़बड़ा रहा है, बाकी का सब कुछ ठीक है। हिमाचल प्रदेश में कुछ लॉकडाउन की वजह से मतलब दोबारा से इंस्टीट्यूट बंद किए जा रहे हैं, अब देखते हैं उसका क्या होता है। लेकिन अदर स्टेट में ऐसा कुछ नहीं है, अदर स्टेट में सब कुछ फाइन है, एग्ज़ाम होने की पूरी पॉसिबिलिटी है तेईस तारीख से। धन्यवाद। बाकी जब चैनल से जुड़ोगे, सब्सक्राइब करोगे तो बेल आइकन प्रेस करना, तभी आप लोगों को टाइमली नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। धन्यवाद।